हेलो गाइस, ये है YG Law और आज हम पढ़ेंगे intestate succession Muslim law में। अब देखो, जैसे कोई मुस्लिम मरता है ना, तो सबसे पहले उसका फ्यूनरल और ब्यूरियल का एक्सपेंस दिया जाता है उसकी प्रॉपर्टी में से, फिर उसके बाद उसके कर्ज चुकाए जाते हैं, उसके बाद जो विल वो बना के जाता है, अगर वो कोई विल बना के गया है, ठीक है, जिसको विल को ही क्या बोलते हैं अपन, टेस्टामेंट। अगर वो कोई टेस्टामेंट बना के गया है तो उसकी प्रॉपर्टी टेस्टामेंट के हिसाब से वन थर्ड तक उसकी प्रॉपर्टी दे सकते हैं। इस पे अपन Testamentary Succession पे video बना चुके हैं, यहाँ पे आ जाएगा, देख लेना, डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मिल जाएगा। लेकिन मान लो टेस्टामेंट नहीं बना के गया या बना के भी गया हो तो वन थर्ड प्रॉपर्टी तो टेस्टामेंट में चली गई, उसके बाद टू थर्ड बचती है ना, वो जो टू थर्ड प्रॉपर्टी होती है ना, वो रिलेटिव्स में बांटी जाती है according to Muslim law of inheritance, जिसको बोला जाता है intestate succession. Intestate क्या है इसमें? Without testament. और ये intestate succession का video बनाते हुए मेरी हालत एकदम ऐसी हो गई थी, मेरा सही में मन कर रहा था कि मैं जूता निकाल के स्क्रीन पे फेंक के मार दूं, लेकिन मॉनिटर महंगा आता है इसलिए मारा नहीं मैंने। और ये रीज़न ये है कि ये टॉपिक बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है यार, मतलब बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड। दूसरे टॉपिक भी हैं, दूसरे टॉपिक जैसे कल्पेबल होमिसाइड और मर्डर में डिफरेंस, सत्ताईस मिनट लगे थे समझाने में, लेकिन वो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, उससे क्वेश्चन आते हैं, काफ़ी ज़्यादा ज़्यादा मार्क्स के आते हैं और वो पता होना चाहिए। लेकिन ये इतना इंपॉर्टेंट टॉपिक नहीं है जितना ये कॉम्प्लिकेटेड है, मतलब ये एक्सेप्शनली कॉम्प्लिकेटेड है, पता है, बहुत ही ज़्यादा समझ में ही नहीं आता। तो मेरा ऑब्जेक्टिव था कि इस पर छोटा video कैसे बनाऊँ, और इसका छोटा video बनाने के चक्कर में मैंने सोचा कि क्विट करते हैं, नहीं बनाते हैं इसका video, क्योंकि मैं ज़्यादा फालतू का लंबा video बनाना मेरी आदत नहीं है। लेकिन फिर मैंने सोचा कि नहीं, काम डाउन गौरव, थोड़ा इसमें सोचते हैं, कुछ तो जुगाड़ निकलेगा, बनाते हैं कुछ ईजी कर सकते हैं अपन, ईजी video बना सकते हैं इसका। तो मेरे रोने में दो मिनट आपके वेस्ट करने के बाद अब अपन चालू करते हैं। देखो, इसको टॉपिक को समझने के लिए सबसे पहले फटाफट समझो आप कि क्लासेस होती हैं, ठीक है। जो हिंदू intestate succession होता है उसमें भी क्लासेस होती हैं, क्लास वन क्लास टू, ऐसे अलग अलग क्लासेस, और इसमें भी क्लासेस होती हैं। तो सबसे पहले एक क्लास के पास जाता है सारे का प्रॉपर्टी, फिर उनके पास से बच जाता है तो दूसरे के पास जाता है, ऐसे होता है। तो इसमें जो क्लासेस का सिस्टम है ना, उसमें सबसे ऊपर है Sharers, ठीक है। Sharers अलग अलग होते हैं। Sharers क्या होते हैं? ये बेसिकली रिलेशंस होते हैं, मतलब बहुत सारे रिलेशंस को Sharers में डाल दिया है कि जैसे मदर हो गई, फादर हो गया, सिस्टर हो गई, ग्रैंड पेरेंट्स हो गए, कंजैंगुइन सिस्टर हो गई, फुल सिस्टर हो गई, यूट्रिन ब्रदर हो गया। ऐसे टोटल सुन्नी लॉ में बारह Sharer है, आठ फीमेल है, चार मेल है। और शिया लॉ में नौ Sharer है, छः फीमेल है, तीन मेल है। अब ये कॉम्प्लिकेशन कि दोनों में Sharer अलग अलग है। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप ये होता है कि Sharer को प्रॉपर्टी देते हैं, Sharer को प्रॉपर्टी देते हैं और उसमें से कुछ बच जाता है, ठीक है। मान लो ये प्रॉपर्टी है पूरी, अब इसमें से Sharer को दे दी, ये इतनी दे दी, है ना, और इसके बाद ये ये बच गई, तो ये बची हुई प्रॉपर्टी कहाँ जाएगी? ये बची हुई प्रॉपर्टी रेसिड्यूरीज के पास जाएगी। इनका नाम ही रेसिड्यूरीज है, मतलब Sharer से जो बच जाएगा वो प्रॉपर्टी जाएगी रेसिड्यूरीज के पास। फिर रेसिड्यूरीज से अगर बच जाती है प्रॉपर्टी तो वो जाएगी डिस्टेंट किंड्रेड के पास, ये बहुत दूर के रिलेशन वाले हो गए। और इनसे भी प्रॉपर्टी बच गई, मतलब या मान लो Sharer, रेसिड्यूरी, Distant Kindred तीनों ही नहीं हुए तो एस्टेट में चली जाएगी। ये क्या होता है? ये होता है गवर्नमेंट के पास जाना, मतलब कोई भी एक आदमी मरता है और उसका कोई रिलेटिव है ही नहीं, कोई Sharer नहीं है, कोई रेसिड्यूरी नहीं है, कोई डिस्टेंट किंड्रेड नहीं है, तो गवर्नमेंट के पास चली जाएगी प्रॉपर्टी। अब बस इतना सा डिफरेंस है कि सुन्नी लॉ में तो ये वाली साइकिल फॉलो होती है, Sharer से रेसिड्यूरी, रेसिड्यूरी से डिस्टेंट किंड्रेड, डिस्टेंट किंड्रेड से एस्टेट। लेकिन शिया लॉ में डिस्टेंट किंड्रेड नहीं होता, रेसिड्यूरीज के बाद डायरेक्ट एस्टेट में चली जाती है प्रॉपर्टी। तो ये तो हो गया क्लासेस का हिसाब, क्लियर है यहाँ पे लॉजिकल पार्ट अपना हो गया। अब है रटंत विद्या, अब सिर्फ रटना है, बहुत सारे रूल्स हैं, मैं बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट ही करा रहा हूँ, इसमें सारे तो नहीं करा रहा क्योंकि पूनम प्रधान में आप खोल के देखोगे तो ये टॉपिक टॉपिक पे साठ पन्ने हैं, ठीक है, ए फोर साइज़ के छोटे फॉन्ट के साठ पन्ने। तो साठ पन्ने अगर आपको बीस मिनट में पढ़ने हैं तो ऐसे कोई गुरु मंत्र नहीं है मेरे पास, लेकिन मैं शॉर्ट में करा रहा हूँ, तो ये रूल्स धमाधम रट लो। Rules of exclusion होते हैं, ठीक है। Muslim law in general does not recognise the principle of representation. Principle of representation होता है कि जैसे मेरे बच्चे हैं, है ना, वो वो वारिस थे, ठीक है, प्रॉपर्टी का, वो मर गए तो उनके बच्चे यानी कि मेरे पोते मेरे बच्चों को रिप्रेजेंट कर रहे हैं बेसिकली, लेकिन ये रिप्रेजेंटेशन वाला प्रिंसिपल Muslim Law में नहीं मानते, ठीक है। और इसमें जो पास के रिलेशनशिप्स होते हैं ना, वो एक्सक्लूड कर देते हैं दूर के रिलेशनशिप को। अब ये कैसे काम करता है, ये पहली बात तो रूल Sharers, रेसिड्यूरी और डिस्टेंट किंड्रेड सब पे लगता है, ठीक है। अब ये काम कैसे करता है वो बताता हूँ। The father would exclude the paternal grandfather and a son would exclude a son son. अब इसमें Sharers का एग्जाम्पल लो, बारह Sharers होते हैं सुन्नी के अंदर, शिया में नौ होते हैं, बताया था पिछली वाली स्लाइड में। अब इसमें ये देखो, यहाँ पे पेटर्नल ग्रैंडफादर भी Sharer है और फादर भी Sharer है। तो अब अगर फादर प्रेजेंट है ना तो पेटर्नल ग्रैंडफादर को हटा देंगे, एक्सक्लूड कर देगा फादर। इसके बाद secondly an heir who is related to the deceased through another person would be excluded in presence of the one through whom he or she is related to the deceased. अब इसमें एग्जांपल दिया है कि एक बहन या भाई फादर के थ्रू रिलेटेड होता है। अब इसको ऐसे समझो, ये बंदा है, ये मर गया और इसकी एक सिस्टर भी है और इसका एक ब्रदर भी है और इसका फादर भी है। अब इसकी जो सिस्टर और ब्रदर हैं वो रिलेटेड इससे कैसे हैं? वो रिलेटेड है इसके बाप के दूसरे बच्चे, समझ गए। इसका भाई इसके बाप का दूसरा बच्चा है और इसकी जो बहन है वो भी इसके बाप की दूसरी बच्ची है, ठीक है। इसके अलावा तो ये भाई बहन हुए सारे के सारे। तो ये जो फादर है ये मेन रिलेशन है, इसके थ्रू दोनों रिलेशनशिप बन रही है। तो अगर फादर प्रेजेंट है ना तो ये ब्रदर और ये सिस्टर इनको एक्सक्लूड कर दिया जाएगा, ठीक है। And if the father is present they would be excluded is in presence. समझ गए, ये दूसरा प्रिंसिपल। लेकिन इसमें बात ध्यान रखना कि मदर एक्सेप्शन है। अगर मदर प्रेजेंट है, मान लो ये फादर की जगह मदर होती है यहाँ पे, ठीक है, तो दूसरे ब्रदर सिस्टर रिलेशन को एक्सक्लूड नहीं किया जाता, सिर्फ फादर के कॉन्टेक्स्ट में ही है ये, और जो दूसरे रिलेशन है मदर के अलावा उनके कॉन्टेक्स्ट में, लेकिन मदर के कॉन्टेक्स्ट में नहीं है। क्यों नहीं है मुझे नहीं पता, बस लेकिन नहीं है। अगला रूल है full blood will exclude half blood. जैसे फुल सिस्टर है वो हाफ ब्लड वाली सिस्टर को एक्सक्लूड करेगी, ठीक है। लेकिन अब इसमें uterine relationships won't be excluded. जैसे अब ये uterine sister and uterine brother, uterine मतलब माँ सेम है लेकिन फादर अलग है, ठीक है, ये होता है यूट्रीन रिलेशनशिप। तो इनको एक्सक्लूड नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे मुझे नहीं पता, ठीक है, बस ये एमसीक्यू में आए तो कर देना। क्यों, क्यों का मेरे को मिला भी नहीं किताब में यार, मतलब रीजनिंग नहीं मिली कि क्यों है ऐसा, लेकिन ऐसा है। तो ये मेन तीन रूल्स हैं। सबसे पहला तो कि पास का रिलेशन, जैसे फादर ग्रैंडफादर को एक्सक्लूड करेगा, बेटा पोते को एक्सक्लूड करेगा एंड सो ऑन। दूसरा कि किसी के थ्रू आप किसी से रिलेटेड हो, मान लो आप ये पर्सन हो और ये दूसरा पर्सन है और इसके थ्रू आप तीसरे पर्सन से रिलेटेड हो, तो अगर ये पर्सन यहाँ पे है तो इसको एक्सक्लूड कर दिया जाएगा, ठीक है। इसमें मदर एक्सेप्शन है। और थर्डली फुल ब्लड एक्सक्लूड करेंगे, हाफ ब्लड को, यूट्रिन रिलेशनशिप एक्सक्लूडेड रहेंगी, ठीक है। तो ये rules of exclusion हो गए। इसके बाद एक और आता है रूल, वो रूल है कि फाइव प्राइमरी हायर्स होते हैं वो कभी भी एक्सक्लूड नहीं होंगे प्रॉपर्टी में से, ठीक है। ये कौन कौन होते हैं? ये जो डायरेक्ट रिलेशनशिप होते हैं ना, जैसे एक आदमी मरता है या औरत मरती है तो उसका हस्बैंड या वाइफ, उसके बच्चे सन डॉटर और उसके माँ बाप, ये कभी भी एक्सक्लूड नहीं होंगे, इनको हमेशा शेयर मिलेगा। तो जो अपन ने ये जो बारह शेयरर्स को देखा ना, और इनके अलावा रेसिड्यूरीज भी देखे अपन ने, तो ये बारह शेयरर्स जो है ना, इनका सबका शेयर डिफाइंड होता है कि हस्बैंड को कितना मिलेगा, वाइफ को कितना मिलेगा, डॉटर को कितना मिलेगा। ये पूरे बारह का बारह का शेयर है, ठीक है, और वो चेंज होता है सर्कमस्टांसेस के बेसिस पे। तो वो मैं आपको नहीं पढ़ा रहा हूँ क्योंकि बहुत ही लंबा video हो जाएगा, अपन डेढ़ घंटे खींच लेंगे ना तो भी वो कंप्लीट नहीं होएगा सारा, कोई पॉइंट नहीं है उसका, इतना वर्थ it नहीं है। तो अपन क्या कर रहे हैं, मैं ये पांच रिलेशंस के आपको शेयर बता रहा हूँ, ठीक है, कि क्वेश्चन इन पांच रिलेशन पे आ जाए, ठीक है, हो रहा हो तो कर लेना, वरना छोड़ जाना, टाइम वेस्ट करने का इस पर कोई पॉइंट नहीं है, बहुत ज़्यादा बड़ा टॉपिक है, किताब खोल के पढ़ लो, मैं तो इतना ही पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। ये पांच रिलेशन के शेयर की बात करते हैं। अब इसमें एक और इंटरेस्टिंग बात है कि सन जो है ना वो Sharer नहीं है, वो रेसिड्यूरी होता है, लेकिन rules of inheritance इस तरह से डिजाइंड है कि सन को हमेशा प्रॉपर्टी मिलती है। अब सन को हमेशा प्रॉपर्टी मिलती है तो उसको Sharer ही रख देते हैं, उसको रेसिड्यूरी रखा, फिर एक अलग रूल आया जिससे सन, मतलब कंफ्यूजिंग है बहुत ज़्यादा। तो ये ध्यान रखना कि ये पांच जनों को हमेशा शेयर मिलेगा और सन रेसिडरी होता है, लेकिन अगर वो है प्रेजेंट तो वो Sharer बन जाता है और डॉटर रेसिडरी हो जाती हैं, ठीक है। और सन को हमेशा शेयर मिलेगा और सन को हमेशा डॉटर से डबल शेयर मिलेगा, ये भी एक रूल है। तो इसमें रूल्स बहुत सारे हैं, ये सब रटन रटने के रूल्स हैं। अब इसको थोड़ा ऐसे देखो आप समझ जाओगे। हस्बैंड जो है, जैसे जो डिसीज्ड है वो वाइफ मतलब मरी तो उसका हस्बैंड, उसको वन फोर्थ शेयर मिलेगा प्रॉपर्टी में से, ठीक है। लेकिन अगर कोई बच्चे नहीं है, लीनियल डिसेंडेंट मतलब इनके कोई बच्चे नहीं है, बच्चे या बच्चों के बच्चे या बच्चों के बच्चे ऐसे नहीं है, तो हस्बैंड को आधी प्रॉपर्टी मिल जाएगी। नेक्स्ट है वाइफ। अगर वाइफ और चिल्ड्रन दोनों इनहेरिट कर रहे हैं, ठीक है, चिल्ड्रन भी प्रेजेंट है वाइफ भी प्रेजेंट है, तो वाइफ को वन एट्थ शेयर मिलेगा। लेकिन मुस्लिम्स में बहुत सारी वाइफ भी होती हैं, अगर मल्टीपल वाइफ्स है ना तो शेयर डिवाइड हो जाएगा सब में। मान लो तीन वाइफ है तो हर एक को वन एट्थ का थर्टी थ्री परसेंट मिलेगा, मतलब हर एक को वन ट्वेंटी फोर्थ मिलेगा, ठीक है। और अगर दो वाइफ हैं तो हर एक को वन सिक्सटीन्थ मिलेगा, समझ गए। जितनी वाइफ होंगी उतने से डिवाइड हो जाएगा यहाँ पे। और ये है चिल्ड्रन के साथ वन एट शेयर। अगर बच्चे नहीं हैं, सिर्फ वाइफ है बच्चे नहीं हैं, तो वाइफ को वन फोर्थ शेयर मिलेगा, ठीक है। इसके बाद सन और डॉटर की बात आती है। सिंगल डॉटर हुई, एक ही बेटी है, तो उसको आधा शेयर मिलेगा। लेकिन मान लो एक से ज़्यादा बेटियां हैं, मान लो तीन बेटियां हैं, तो इन तीनों को टोटल मिला के टू थर्ड शेयर मिलेगा। एक हुई तो आधा शेयर, और अगर एक से ज़्यादा हुई तो उन सारी को मिला के टू थर्ड शेयर, ठीक है। और सन को हमेशा डॉटर से डबल मिलेगा। फिर आता है माँ बाप। माँ की बात करें तो मदर इनहेरिट करेगी अगर बच्चे भी हैं, जो आदमी मरा है उसकी माँ और जो आदमी मरा है उसके बच्चे, ठीक है, समझ रहे हो। ये आदमी मरा है तो इसकी माँ भी प्रेजेंट है और इसके चिल्ड्रन भी प्रेजेंट हैं, ठीक है। तो अगर ये सिचुएशन है तो माँ को वन सिक्स्थ पार्ट मिलेगा, लेकिन अगर ये चिल्ड्रन नहीं है तो माँ को वन थर्ड पार्ट मिलेगा। और फादर के जहाँ तक बात आती है, फादर को हमेशा वन सिक्स्थ पार्ट मिलेगा, फिक्स्ड है, ठीक है। तो ये अपन ने पांच रिलेशन के बेसिक बेसिक शेयर पढ़े हैं अभी। ऐसे बारह रिलेशंस के हैं और चेंज होते हैं और बहुत सारे उनमें रूल्स हैं, तो वो पढ़ना आप समझ गए मैं क्यों अवॉइड किया मैंने अभी। तो ये मेजर मेजर है क्योंकि इन पांचों को हमेशा शेयर मिलता है, ये प्रेजेंट है, तो ये पांचों मैंने आपको पढ़ा दिए। अब इसको एग्जाम्पल से देखो, अगर आपको ये वन सिक्स वन हाफ बहुत हार्ड लग रहा है तो मैं आपको समझाता हूँ कैसे काम करता है ये। Doctrine of aul होता है, ठीक है, इंक्रीज मतलब आपकी जो प्रॉपर्टी है, अब जैसे मान लो जब अपन देख रहे हैं कि वन हाफ वन थर्ड ये सब अगर जुड़ के वन होएगा तो प्रॉपर्टी मतलब सब में इक्वल बढ़ गई। लेकिन अगर ये वन से ज़्यादा हो गया, प्रॉपर्टी से ज़्यादा ही शेयर हो गया, ठीक है। अभी आप मान लो आपके पास एक बिस्किट है, ठीक है, ये एक बिस्किट है आपके पास, मस्त hide and seek, hide and seek नहीं, कोई दूसरा बिस्किट है गोल वाला। अब ये बिस्किट के आपने बोला कि आधा तू ले ले, आधा तू ले ले और आधा तीसरा जना ले ले। तीन जने आधा बिस्किट ले सकते हैं क्या? नहीं ना, क्योंकि 1.5 हो जाएगा इन तीनों का मिला के, तो डेढ़ बिस्किट तो अपने पास है ही नहीं, बांटने को एक ही था, तो उसको तीन जनों में आधा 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 कैसे बांट सकते हो आप? तो कई बार ऐसा होता है कि ये जो सारे प्रपोर्शन है ना, जो मैंने आपको पहले पिछले स्लाइड में पढ़ा है, हाफ, टू थर्ड, वन सिक्स, ये सब जुड़ के वन से ज़्यादा हो जाते हैं। तो उस सिचुएशन में क्या करें, तो उसके लिए एग्जाम्पल है। अब मान लो ये वाइफ है, ठीक है, और इसका हस्बैंड है, मदर फादर है, तीन बेटियां हैं, इस वाइफ की डेथ हुई है, ठीक है। Share of H is one fourth, husband का शेयर वन फोर्थ होगा। कहाँ पढ़ा था अपन ने? हस्बैंड का शेयर वन फोर्थ होगा, ठीक है। अगर बच्चे नहीं होंगे तो हाफ होगा, लेकिन तीन डॉटर है इसलिए वन फोर्थ। फिर उसके बाद अपन ने पढ़ा share of mother and father is one six. Mother का शेयर पढ़ा था अपन ने कि अगर मदर के साथ बच्चे भी हुए, ठीक है, तो वन सिक्स्थ शेयर मिलेगा। यहाँ पे मदर भी है और तीन बच्चे भी हैं, तो मदर का वन सिक्स शेयर। तीन डॉटर का मिला के टू थर्ड शेयर मिलेगा। क्या बताया था मैंने? सन और डॉटर, सिंगल डॉटर हुई तो आधा शेयर मिलेगा, अगर सिंगल से ज़्यादा हुई, मोर देन वन डॉटर हुई, तो तीनों का, चारों का, जितनी भी हुई, पांचों का मिला के टू थर्ड मिलेगा। तो तीन डॉटर का मिला के टू थर्ड शेयर हुआ, तो one fourth plus one six plus one six, समझ गए? मदर फादर का one six one six, one fourth husband का और टू थर्ड डॉटर का, ये हो गया फिफ्टीन बाय ट्वेल्व। अब फिफ्टीन बाय ट्वेल्व में अगर आपने मैथ्स पढ़ी है, मैं मैथ्स नहीं पढ़ा रहा हूँ यहाँ पे, लॉ पढ़ा रहा हूँ, इतनी मैथ्स नहीं आती है कि फिफ्टीन ट्वेल्व कैसे हुआ, तो जाके सीख के आओ कि कैसे जोड़ते हैं। फिफ्टीन बाय ट्वेल्व हमेशा ग्रेटर देन वन होता है, ठीक है। अब कैसे बांटें, प्रॉपर्टी जितनी थी उससे ज़्यादा हो गई, तो इस केस में Doctrine of aul लग जाता है। Doctrine of aul में बेसिकली होता है कि आप सबका शेयर थोड़ा थोड़ा कम कर देते हो प्रपोर्शन में, ठीक है। वो कैसे होता है, अब मान लो ये हायर्स हैं, ठीक है, हस्बैंड, फादर, मदर, तीन डॉटर, वन फोर्थ था इसका शेयर, मतलब थ्री बाई ट्वेल्व था। ये कैसे हुआ वो भी मैं नहीं बताऊंगा, मैथ्स आनी चाहिए। वन सिक्स जिसका शेयर था उसका हो गया two by twelve, one six हो गया two by twelve, two by three हो गया एट बाई ट्वेल्व। लेकिन अपने को क्या चाहिए, अपना न्यूमरेटर यहाँ पे फिफ्टीन आ रखा था, अपन ने इन सबका शेयर कम कर दिया, तीन बाय बारह को तीन बाय पंद्रह कर दिया। तीन बाय पंद्रह तीन बाय बारह से कम होता है, पता होनी चाहिए बात, ठीक है। ऐसे ही दो बाय पंद्रह दो बाय बारह ये कम हो गया, दो बाय पंद्रह दो बाय बारह कम हो गया, आठ बाय बारह हमेशा ज़्यादा होता है, आठ बाय पंद्रह से कम हो गया। तो ये चारों शेयर अपन ने कम कर दिए और इन चारों को अगर अपन जोड़ेंगे ना, ये चारों को जोड़ेंगे तो पंद्रह बाय पंद्रह आएगा, ठीक है, जो कि अपना वन, वो वाली बात हो गई कि अब इक्वल हो गया वन, और इस वन में से मतलब टोटल प्रॉपर्टी वन है, ये वन जो है ये टोटल प्रॉपर्टी है, तो ये टोटल प्रॉपर्टी में से अपन ने सबको उनका नया जो रिड्यूस शेयर है वो दे दिया। हस्बैंड को दे दिया तीन बाय पंद्रह, फादर को दे दिया दो बाय पंद्रह, मदर को दे दिया दो बाय पंद्रह और डॉटर्स को दे दिया आठ बाय पंद्रह।
तो ये होती है Doctrine of aul और शेयर्स का भी हिसाब आपको थोड़ा समझ में आ गया होगा इससे कि कैसे इन सबको मिला। इसके बाद एक और डॉक्ट्रिन है Doctrine of radd, मतलब रिटर्न। अब Doctrine of radd क्या बोलती है कि अगर कोई भी अलाइव नहीं है बैलेंस शेयर लेने के लिए, जैसा मैंने आपको बताया कि शेयरर्स को शेयर मिलता है, ठीक है, और उसके बाद रेसिड्यूरीज को शेयर जाता है, ठीक है, लेकिन रेसिड्यूरीज है ही नहीं शेयर लेने के लिए, तो जो एक्सेस शेयर है ना Sharer को बांटा, मान लो Sharer को जो अपन ने बांटा वो 2/3 ही आ पाया और 1/3 रेसिड्यूरीज को चला गया, लेकिन ये 1/3 लेने वाले रेसिड्यूरीज कोई प्रेजेंट ही नहीं है, है ही नहीं कोई रेसिड्यूरीज, रिलेशन वाले है ही नहीं कोई, सिर्फ Sharer ही थे, तो ये 1/3 शेयर वापस आ जाएगा शेयरर्स के पास। Doctrine of radd होती है डॉक्ट्रिन ऑफ रिटर्न, तो ये जो शेयर रिटर्न आ रहा है उसके बारे में बात करती है। If nobody is alive to take balance share after the fix share is given, there is a balance left and that is called excess share. ये 1/3 एक्सेस शेयर है and is return to the people with fix share, this is called radd और रिटर्न। इसकी कुछ कंडीशन है कि कोई रेसिड्यूरी नहीं होगा, जैसा कि मैंने बताया, तो ही ये लगेगी डॉक्ट्रिन। और दूसरी बात, जो विडो और विडोवर है, ठीक है, अब जैसे कोई इंसान मरा तो अब ये अगर औरत हुई तो इसका हस्बैंड होगा, अगर ये आदमी हुआ तो इसकी वाइफ होगी, तो विडो और विडोवर, ठीक है, मतलब हस्बैंड और जो वाइफ जो भी उनका बच्चा है वहाँ पे, वो पार्टिसिपेट नहीं करेंगे इस चीज़ में, उनको Doctrine of radd के अंडर में वापस शेयर नहीं मिलेगा, वापस उनके पास रिटर्न नहीं आएगा। अगर कोई दूसरा Sharer या डिस्टेंट किंड्रेड है तो इनके पास ये वापस शेयर नहीं आएगा, वरना आ जाएगा, बाकी रिलेशंस के पास आ जाएगा। अगर कोई और Sharer या डिस्टेंट किंड्रेड नहीं हुआ तो इनके पास भी आ जाएगा। तो ये हो गई Doctrine of radd. तो ये हो गया पूरा शेयर वेयर का हिसाब। इसके बाद बात आती है Disqualification टू इनहेरिट। आप कब कब इनहेरिट नहीं कर सकते हो। सबसे पहली चीज़ तो अगर आपका दूसरा रिलीजन है तो आप इनहेरिट नहीं कर सकते, लेकिन इसमें भी कुछ टेक्निकलिटीज़ हैं, उसको समझो। कास्ट डिसेबिलिटीज रिमूवल एक्ट 1850 ने कन्वर्ट्स के लिए रूल हटा दिया था। इसको एग्जाम्पल से समझो। अगर आप एक मुस्लिम पैदा हुए हो, ठीक है, जैसे आप एक मुस्लिम फैमिली में पैदा हुए, आपका फादर भी मुस्लिम है, ठीक है, और तो आप पैदा हुए तो आप भी मुस्लिम ही हो गए, ठीक है, ये सन तो आप भी मुस्लिम ही हो। लेकिन आपने क्या किया, आपने अपना रिलीजन हिंदुज़म में कन्वर्ट कर लिया, ठीक है। तो अगर आप कन्वर्ट हो ना तो तो आपकी प्रॉपर्टी का राइट इनहेरिट करने का नहीं जाएगा, तो तो कास्ट डिसेबिलिटीज़ रिमूवल एक्ट आपको बचा लेगा। लेकिन एक दूसरी सिचुएशन भी हो सकती है। दूसरी सिचुएशन क्या होगी कि आपका फादर हिंदू था, ठीक है, और फिर आप अपने फादर के पैदा हुए तो आप भी हिंदू हो गए, ठीक है, जनरल सी बात है ना, आप भी हिंदू हो गए हिंदू फादर के, लेकिन आपके फादर ने रिलीजन अपना कन्वर्ट कर लिया, वो मुस्लिम बन गए, तो अब आपको नहीं मिलेगी प्रॉपर्टी, अब आप इनहेरिट करने के लिए लायबल नहीं होगे क्योंकि आपका दूसरा रिलीजन है, आपके फादर ने कन्वर्ट कर लिया इसलिए उनका दूसरा हो गया, वो मुसलमान हो गए तो अब आप हिंदू रह गए तो अब आपको नहीं मिलेगी। अगर आप कन्वर्ट करोगे अपना रिलीजन तो आपको मिल जाएगी, लेकिन आपका फादर कर लेगा तो आपको नहीं मिलेगी। जो कास्ट डिसेबिलिटी रिमूवल एक्ट है वो सिर्फ जो खुद कन्वर्ट हो रहा है, ठीक है, जो इनहेरिट कर रहा है वो कन्वर्ट हो रहा है सिर्फ उसके प्रोटेक्शन के लिए। जो मरा है वही अगर कन्वर्ट हो गया और उसके सारे रिलेशंस जो थे वो सब दूसरे रिलेशन के रह गए तो वो सब फिर एलिजिबल नहीं है, समझ गए। दूसरा Disqualification इलेजिटिमेट चाइल्ड का है। सुन्नी लॉ में अगर आपका इलेजिटिमेट चाइल्ड है, ठीक है, तो उसको मानते हैं कि वो मदर से रिलेटेड है, फादर से रिलेटेड नहीं है, ठीक है, क्योंकि मदर तो पता ही होती है ना हमेशा कि बच्चा पैदा हुआ है तो वो तो निकलेगा तो मदर से ही ना, तो मदर तो हमेशा कंफर्म रहती है, फादर कंफर्म नहीं रहता। तो वो मदर से तो करेगा इनहेरिट और मदर के दूसरे रिलेशनशिप है उनसे भी करेगा, मतलब मदर की बहन वहन और इन सबसे भी अगर हो गया चांस तो उनसे भी करेगा, लेकिन फादर की साइड से, ठीक है, वो नहीं करेगा कुछ भी इनहेरिट। और शिया लॉ में तो सीधा सीधा रूल है कि वो इनहेरिट ना मदर से ना फादर से किसी से कुछ भी इनहेरिट नहीं कर सकता। इसके बाद है अगला, if you kill the person whose property is up for inheritance. अब मान लो ये इंसान है और इसका मर्डर इस इंसान ने करा है, ठीक है, इसने इसको चाकू से मार दिया, ठीक है, तो अब ये बंदा इसके शेयर्स में भी था तो ये इनहेरिट भी कर सकता है इसकी प्रॉपर्टी। तो ऐसा बोलता है ये वाला जो Disqualification है कि जो इंसान दूसरे इंसान को मार रहा है जिसकी प्रॉपर्टी इनहेरिट करने की बात चल रही है तो वो उसकी प्रॉपर्टी इनहेरिट नहीं कर सकता। इसमें शिया और सुन्नी में थोड़ा सा डिफरेंस है, वो ये है कि शिया में अगर आपका इंटेंशन है ना, मान लो इसने गलती से मार दिया इसको, तो ये डिस्क्वालीफाई नहीं होगा। अगर इसने जानबूझ के मारा है ना, इंटेंशन था मारने का, ठीक है, अब मान लो ये ऐसे गाड़ी चला रहा है और गलती से ये सामने आके कूद गया और मर गया, मतलब एक्सीडेंट था, इसकी इसका इंटेंशन नहीं था मारने का, लेकिन एक्सीडेंट से मर गया, तो शिया में आप डिस्क्वालीफाई नहीं होते हो। लेकिन सुन्नी में ऐसा है कि आपका इंटेंशन कुछ भी हो, अगर आपने मारा है तो आप डिस्क्वालीफाई हो जाओगे। नेक्स्ट और लास्ट डॉटर का एक्सक्लूजन है। नॉर्मली डॉटर का एक्सक्लूजन होता नहीं है, डॉटर को डिस्क्वालीफाई नहीं करते इन जनरल, लेकिन कुछ कम्युनिटीज़ हैं जो करती हैं, तो उसके बारे में बात करते हैं। Rule of primogeniture होता है। primogeniture दो वर्ड से बना है, प्रीमो और जेनिचर। प्रीमो मतलब होता है फर्स्ट, प्राइम, ठीक है, और जेनिचर का मतलब होता है बॉर्न, तो फर्स्ट बॉर्न। तो ये primogeniture का जो रूल होता है नॉर्मली फर्स्ट बॉर्न सन के लिए होता है, ठीक है, डॉटर्स के लिए नहीं होता। तो जो बेसिकली फर्स्ट बॉर्न सन है उसको प्रेफरेंस मिलेगी कुछ एस्पेक्ट्स ऑफ inheritance में। तो बेसिकली ये होता है Rule of primogeniture. ये रूल फॉलो नहीं होता Muslim law में इन जनरल, मतलब नेशन वाइड फॉलो नहीं होता, लेकिन कुछ स्टैट्यूट्स में और कुछ कस्टम्स में ये फॉलो होता है, कुछ कम्युनिटीज़ में फॉलो होता है। किन किन कम्युनिटीज़ में फॉलो होता है? वतन एक्ट 1886 बॉम्बे का एक एक्ट है और औध स्टेट एक्ट 1869, ये दोनों एक्ट बोलते हैं कि प्रीमोजेनिचर यूज़ होगा डेवोल्यूशन ऑफ ताल्लुकदारी प्रॉपर्टीज़। ये क्या होती है मुझे पता नहीं। ताल्लुकदारी प्रॉपर्टीज़ में जब डेवोल्यूशन का जब डेवोल्यूशन होगा तो डॉटर्स को एक्सक्लूड किया जाएगा, इन दोनों एक्ट्स में ऐसा लिखा है। उसके बाद गुजाज और बाकरवाल कम्युनिटीज़ हैं, इसमें डॉटर हमेशा एक्सक्लूडेड होती है। उसके बाद जम्मू कश्मीर में कुछ कम्युनिटीज़ हैं जहाँ पे जब तक मेल एग्नेट मेंबर हैं फैमिली के अंदर जब तक डॉटर सक्सीड नहीं कर सकती। अगर मेल एग्नेट नहीं है तो ही डॉटर सक्सीड कर सकती है, इनहेरिट कर सकती है। और कुछ जम्मू कश्मीर में ऐसी कम्युनिटीज़ हैं जहाँ पे वो तभी इनहेरिट कर सकती है जब वो खाना नशीन हो। खाना नशीन मतलब एकदम बेकार, कुछ काम नहीं है उसके पास और बेसिकली बेसहारा टाइप से है वो, तो ही वो कर सकती है इनहेरिट। समझ गए? तो डॉटर का एक्सक्लूजन इन जनरल तो नहीं है, लेकिन ये कुछ जगहों पे है, तो ये ऐसे ही बता दिया मैंने आपको। तो गाइज ये हो गया वीडियो कंप्लीट। सब्सक्राइब कर लो अगर अच्छा लगा तो, और यहाँ पे बाकी दूसरे वीडियोस देख लो, और लाइक मार दो और कमेंट करो यार, कमेंट करो। ये टॉपिक मैंने यूट्यूब पे भी देखा है, ज़्यादा लोगों ने अच्छे से नहीं पढ़ा रखा है, एक्चुअली ज़्यादा अच्छे से तो किसी ने नहीं पढ़ा रखा। आपको कैसा लगा ये प्लीज़ कमेंट ज़रूर करना।